Exam Online के यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम पटवार सीधी भर्ती परीक्षा का पेपर हल करने वाले हैं और जिसका पेपर कोड रहेगा 104 सी। 104 सी पेपर कोड हल करने वाले हैं। वीडियो आपको कैसा लगे सभी साथियों के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कर जरूर बताएं कि आपको वीडियो लगा कैसा है। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन साथियों, दिलवाड़ा मंदिर किस धर्म से संबंधित है? दिलवाड़ा के जो मंदिर है किस धर्म से संबंधित है, आप सभी को पता होना चाहिए। हम वीडियो में आपका ज्यादा समय नहीं लेंगे साथियों, कम समय में ज्यादा क्वेश्चन करने का प्रयास करेंगे। दिलवाड़ा के जो जैन मंदिर है, हम सभी को पता है दिलवाड़ा किस लिए प्रसिद्ध है, जैन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। और किससे संबंधित हो जाएगा तो ये जैन धर्म से संबंधित हो जाएगा साथियों। एक बार वीडियो को सभी साथियों के साथ शेयर कीजिए, लाइक एंड कमेंट कर कर जरूर बताएं कि आपको वीडियो लगा कैसा है। तो साथ ही चैनल पर नया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि उनको लेटेस्ट नोटिफिकेशन जो भी हमारा रहे वो मिल सके साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछना चाहता है कि छप्पन का मैदान स्थित है। छप्पन का मैदान कहां पर स्थित है साथियों? आप सभी को याद आना चाहिए कि प्रतापगढ़, प्रतापगढ़ व बांसवाड़ा के मध्य ना, प्रतापगढ़ व बांसवाड़ा के मध्य हमारा, प्रतापगढ़ व बांसवाड़ा के मध्य छप्पन का मैदान देखने को मिलता है। छप्पन का मैदान प्रतापगढ़ व बांसवाड़ा के मध्य देखने को मिलता है। इसके अलावा साथियों बांसवाड़ा व डूंगरपुर के मध्य हमको मेवल देखने को मिलता है, जिसको हम मेवल के नाम से जानते हैं। कुछ पहाड़ियां क्षेत्र मिलते हैं जिसको मेवल कहा जाता है। बांसवाड़ा व डूंगरपुर के बीच में मेवल मिलता है साथियों। ये वाला पॉइंट भी आप यहाँ पर ध्यान रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहरिया जनजाति राजस्थान के किस जिले में निवास करती है? सहरिया जनजाति राजस्थान के किस जिले के अंदर निवास करती है? इसके लिए राइट हो जाएगा बारह। बारह जिले के अंदर सहरिया जनजाति निवास करती है। कहां पर निवास करती है सहरिया जनजाति? बारह के अंदर निवास करती है साथियों। नेक्स्ट पे चलते हैं। गंगानगर से हनुमानगढ़ जिले का गठन कब हुआ था? गंगानगर से अलग होता है हनुमानगढ़, कब अलग होता है यानी आपको बताना है हनुमानगढ़ जो जिला बना था कब बना, उसके लिए राइट हो जाएगा बारह सात उन्नीस सौ चौरानवे। बारह जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को हनुमानगढ़ अलग जिला बनता है, बारह जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे के अंदर साथियों। ये वाला पॉइंट ध्यान रखेंगे आप। नेक्स्ट पे चलते हैं। निम्न में से कौन सा कछवा शासक है जो जिसने मीणाओं को हराकर आमेर को राजधानी बनाया था? ये क्वेश्चन मैंने ना जाने आपको कितनी बार बता दिया है कि यहाँ पे पूछना चाहता है कछवा शासक का नाम बताना है जिसने मीणाओं को हराकर आमेर को अपनी राजधानी बनाया था। अब बात आती है साथियों 1207 ईस्वी की। 1207 ईस्वी में कोकिल देव जो होता है ना, कोकिल देव वो आमेर को राजधानी बनाता है। कोकिल देव 1207 ईस्वी में आमेर को राजधानी बनाता है। और अगर आपसे इस प्रकार भी पूछा जा सकता है कि आमेर के मीणाओं का संस्थापक कौन है, तो आप क्या टिक कर दोगे? दूल्हे राय आमेर के जो कछवा शासक रहे उनका संस्थापक रहा है। ये जो दूल्हे राय है वो ग्यारह सौ सैंतीस ईस्वी में नरवर एमपी से आता है साथियों, नरवर एमपी से आता है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये अपनी राजधानी कहाँ बनाता है? दौसा बनाता है, अपनी राजधानी दौसा बनाता है। ये वाला पॉइंट आपको ध्यान रखना है।
इसके अलावा एक चीज और आ सकती है कि रामगढ़ राजधानी बनाता है ये, ये दुल्ले राय जो है रामगढ़ राजधानी बनाता है और मीणा शासकों को हराकर ही बनाता है साथियों। तो ये वाला पॉइंट थोड़ा सा ध्यान रखना ताकि कहीं कंफ्यूजन पैदा ना हो, ये कंफ्यूजन पैदा ना हो। ये वाला मैंने आपको यहाँ पे लिख दिया कि रामगढ़ अगर पूछे कि रामगढ़ राजधानी मीणा शासकों को हराकर रामगढ़ राजधानी कौन बना रहा है, तो दूल्हे राय बना रहा है। और ये इसकी प्रथम राजधानी थी। ये वाली कौन सी है, प्रथम राजधानी रही थी। दौसा प्रथम राजधानी बनाता है, बाद में रामगढ़ को बना लेता है दूल्हे राय। अगर आमेर के सापेक्ष पूछे कि मीणा शासकों को हराकर कौन बनाता है, तो हम कोकिल देव टिक कर देंगे। आपको ये जो अन्य फैक्ट है वो भी ध्यान रखने, एग्जाम में यहाँ से भी क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। राजस्थान उच्च न्यायालय की पीठ बेंच कहाँ पर है साथियों? राजस्थान उच्च न्यायालय की पीठ बेंच निम्न में से कहाँ पर स्थित है? पीठ बेंच पूछना चाहता है, अगर मुख्य पूछता तो हम क्या करते, जोधपुर टिक कर देते, लेकिन ये पीठ बेंच बोल रहा है तो ये वाला पॉइंट आपको यहाँ पर ध्यान देना है। बेंच कहाँ पर है, तो बेंच पूछ रहा है तो ये क्या हो जाएगा, जयपुर हो जाएगा। अगर डायरेक्ट पूछता राजस्थान उच्च न्यायालय कहाँ पर है तो हम जोधपुर की तरफ चलते, इसने पीठ और बेंच पूछ लिया है इसलिए हम यहाँ पर जयपुर को राइट मानेंगे, ये जयपुर ही इसका राइट होगा साथियों। और जो हम आपको यहाँ पर आंसर बता रहे हैं ना साथियों, जो आपको यहाँ पर उत्तर बताए जा रहे हैं वो ऑफिशियल आंसर की के आधार पर बताए जा रहे हैं। ऑफिशियल आंसर की के आधार पर ये आंसर आपको बताए जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सुमेलित करना है साथियों। हमीरायन, वीरायन और रघुनाथ रूपक की ये कुछ पुस्तकें हैं, उनको लेखक बताने हैं। हमीरायन, हमीरायन का कौन हो जाएगा साथियों, भंडाऊ व्यास हो जाएगा। एक में हमारा आ जाएगा 3 नंबर। उसके बाद देखें वीरायन के अंदर आ जाएगा बादर यानी 1 नंबर, और रघुनाथ रूपक के अंदर हमारा आ जाएगा मच्छाराम सेवेग। तो इसमें क्या हो जाएगा, 3 1 2 वाला राइट हो जाएगा। 3 1 2 वाला आप आंसर देख लेना, वो बिल्कुल आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। जैसे कि आप ये देख सकते हो सी नंबर ऑप्शन इसके लिए बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, अठारह सौ सत्तावन में नसीराबाद में विद्रोह करने वाली बटालियन थी। साथियों अगर आप राजस्थान में रीट सीईटी की तैयारी कर रहे हो ना, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है। यहीं से आपको क्वेश्चन, मैं आपको ये कहना चाहूंगा, 80 से 85% जो क्वेश्चन रहते हैं ना, 80 से 85% वो रिपीट होते हैं और यहीं से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप देख लेना, अगर 2022 का हमने मैराथन वीडियो करवा रखा है आपको, 2022 के जितने भी पेपर हुए हैं एक वीडियो में सॉल्यूशन करवा रखा है, वो देखिए आपको पता चल जाएगा कि कितने क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। अगर फिर आपको लगे कि नहीं हो रहे हैं तो आप तो चैनल को छोड़कर चले जाना चाहिए। तो अठारह सौ सत्तावन के अंदर नसीराबाद में विद्रोह करने वाली बटालियन का पूछना चाहता है साथियों, नसीराबाद के अंदर करती है 15वीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री। 15वीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री जो है नसीराबाद के अंदर विद्रोह करती है साथियों। नसीराबाद के अंदर 15वीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री। अगर पूछा जाए प्रथम विद्रोह कहां पर होता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का, तो नसीराबाद ही होगा। नसीराबाद से विद्रोह स्टार्ट होता है राजस्थान के अंदर। ब्यावर, एक दो चीजें और आपको ध्यान रखनी है, ब्यावर और एक आपको ध्यान रखना है खेरवाड़ा। ब्यावर व खेरवाड़ा। ब्यावर आपका आपको सभी को पता होगा, अजमेर के अंदर आता है और खेरवाड़ा साथियों आएगा उदयपुर के अंदर। तो ये जो दो मैंने आपको यहाँ पर लिखे है ना, इनमें क्या बातें इंपॉर्टेंट है, हमको क्या ध्यान रखना है कि ये ब्यावर और खेरवाड़ा के अंदर क्रांति नहीं होती है। क्रांति जो है यहाँ पर नहीं होती है, ये वाला पॉइंट आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। ये दो ब्यावर अजमेर के अंदर, खेरवाड़ा उदयपुर के अंदर आता है, यहाँ पर क्रांति नहीं होती है साथियों। ये वाला पॉइंट आपको जरूर ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। राजस्थान में निम्न में से कौन सा नृत्य केवल पुरुषों के द्वारा किया जाता है? पुरुषों के द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा होगा? घूमर तो महिलाएं भी करती है, तेरह ताली भी महिलाएं करती है, कथक भी महिलाएं करती है, लेकिन कच्छी घोड़ी केवल क्या है, पुरुषों के द्वारा किया जाता है। कच्छी घोड़ी नृत्य जो है केवल पुरुषों के द्वारा किया जाता है साथियों। ये patwari का पेपर है 2021 का। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट कर कर जरूर बताएं। ये रहा साथियों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा असंगत यहाँ पर है हमको बताना है। साथियों अथुर्ना मंदिर दे रखा है, अथुर्ना मंदिर बाड़मेर दे रखा है, ये बात तो यहाँ पर गलत हो गई। अथुर्ना मंदिर बाड़मेर नहीं है, बांसवाड़ा के अंदर होगा। अथुर्ना मंदिर बांसवाड़ा के अंदर होगा। अथुर्ना मंदिर में मैं एक बार फिर कह रहा हूं बाड़मेर में नहीं है, बांसवाड़ा इसके लिए राइट हो जाएगा। हर्षत माता मंदिर, अब ये जो बाकी है ये भी ध्यान रखने है ना, ये भी तो एग्जाम में आते हैं। हर्षत माता मंदिर आभानेरी दौसा में है। विभीषण का मंदिर एकमात्र है, वो भी कैथून कोटा के अंदर एकमात्र है साथियों, ये एकमात्र एकमात्र विभीषण का मंदिर है कैथून कोटा के अंदर। हर्षनाथ मंदिर सीकर के अंदर है। हर्ष हर्षत माता मंदिर पूछे तो आभानेरी दौसा के अंदर, हर्षनाथ मंदिर पूछे तो सीकर, और विभीषण का मंदिर एकमात्र है जो कि कैथून कोटा के अंदर है। नेक्स्ट पे चलते हैं साथियों। चौहान राजवंश के शासकों को कालक्रम अनुसार व्यवस्थित करना है। अगर साथियों मैंने आपको ना एक पृथ्वीराज से संबंधित वीडियो करवा रखा है कि कौन है पृथ्वीराज से, जितने राजस्थान के अंदर छह पृथ्वीराज हुए हैं उस पर एक वीडियो करवाया था, तो मैंने उसमें ये चीज आपको बहुत अच्छे से बताई थी कि ये कालक्रम वाला क्वेश्चन पूछा जाता है, उस चीज में मैंने उसमें ये बताया था आपको। चौहान राजवंश के हैं, पृथ्वीराज तृतीय है, अर्णोराज है, अजयराज है, विग्रहराज चतुर्थ है। अब आपको ध्यान आना चाहिए कि अजयराज पहले आएगा, अजयराज आ जाएगा पहले तो एक नंबर पे, उसके बाद अजयराज के बाद तो उसका बेटा होता है अर्णोराज, ये दो नंबर पे आ जाएगा, तो दो, उसके बाद तीन नंबर आ गया। विग्रहराज चतुर्थ आएगा फिर, तो ये तीन नंबर पे आ जाएगा और ये आ जाएगा चार नंबर पे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, चार एक दो तीन चार एक वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा, काल क्रम उनका यही रहने वाला है। अजयराज, अर्णोराज, फिर विग्रहराज चतुर्थ और पृथ्वीराज तृतीय। विग्रहराज चतुर्थ को बीसलदेव रासो कहा जाता है, ये सभी आपको पता होगा। अजयराज अजमेर की स्थापना, अर्णोराज अन्ना सागर झील बनाता है, ये चीजें भी आपको ध्यान रखनी है। अजयराज तो अजमेर की स्थापना कर रहा है, क्या कर रहा है ये, अजमेर की स्थापना, लेकिन अन्ना सागर झील कौन बनवाता है, अन्ना सागर झील का निर्माण करवाता है अर्णोराज। ये वाला पॉइंट आपको ध्यान रखना है। और ये पृथ्वीराज का तो आप सभी को पता है कि ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में गोरी के साथ युद्ध लड़ता है, फिर ग्यारह सौ बानवे के अंदर युद्ध लड़ता है। ये बातें तो आपको सभी को पता ही है, ये जो विशेष बातें थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं साथियों।
नेक्स्ट है कुंभलगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य है, कुछ अभ्यारण्य दे रखे हैं और उनकी सूची दे रखी है, उनको सुमेलित करना है। कुंभलगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य दे रखा है, फिर केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान साथियों हमको दे रखा है तो आप सभी को पता होगा केवलादेव कहां पर है, भरतपुर के अंदर है। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान भरतपुर के अंदर है, यानी बी के अंदर तीन नंबर ऑप्शन आ जाएगा। कुंभलगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य, कुंभलगढ़ की अगर बात करते हैं तो वो कहाँ चला जाता है, राजसमंद के अंदर। कुंभलगढ़ कहाँ चला जाता है साथियों, राजसमंद के अंदर कुंभलगढ़ आ जाता है। मरु मरु राष्ट्रीय उद्यान कह दो या जीवाश्म पार्क बोल दो उसको, तो ये आपका जैसलमेर में आ जाएगा। कुछ तो जैसलमेर में अभी आता है ये आपका मरु राष्ट्रीय उद्यान, और इसका कुछ हिस्सा जो है बाड़मेर के अंदर भी आता है, कुछ हिस्सा आता है बाड़मेर के अंदर, मतलब ये जैसलमेर और बाड़मेर के अंदर फैला हुआ है। और टाइगर रिजर्व ऐसा दे रखा है तो ये क्या हो जाएगा, सरिस्का हो जाएगा। इसके लिए क्या आ जाएगा, सरिस्का एक नंबर आ जाएगा। चार फिर तीन फिर दो फिर एक, ये वाला ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल मैच करेगा साथियों। मरु राष्ट्रीय उद्यान को आकलवुड फॉसिल पार्क भी कहते हैं, मरु राष्ट्रीय उद्यान को आकलवुड फॉसिल पार्क कहते हैं, ये वाला पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं साथियों। मेवात सर्किट दे रखा है, शेखावटी सर्किट दे रखा है, इसको मैं थोड़ा सा आपके लिए कुछ सर्किट दे रखे हैं साथियों, उनको हमको मिलान करना है। मेवात सर्किट की अगर बात करते हैं, मेवात सर्किट जो हमारा अलवर, भरतपुर, सवाई माधोपुर, ये बात तो बिल्कुल ठीक है, ये तो इसके साथ मैच कर जाएगा, यानी इसमें तो एक नंबर आ जाएगा। शेखावटी का अगर बात करते हैं तो चूरू सीकर झुंझुनू वाला क्षेत्र ध्यान आना चाहिए, तो चूरू सीकर झुंझुनू वाला क्षेत्र तो ये रहा, ये यहाँ पे आ जाएगा तीन नंबर। उसके बाद देखते हैं कि मरु सर्किट किसे कहा जाता है। मरु सर्किट की बात करें तो साथियों देखो, जैसे कि जोधपुर है, जैसलमेर वाला क्षेत्र है, तो ये मरु सर्किट में आ जाएगा। मेरवाड़ा आप सभी को पता है कि अजमेर वाले भाग को मेरवाड़ा बोला जाता है, तो अजमेर हो गया, पुष्कर, मेड़ता, नागौर, ये वाला भाग आ जाएगा। तो यहाँ पर आ गया हमारा चार नंबर और यहाँ पर आ गया दो नंबर, इसके लिए राइट हो जाएगा एक तीन चार दो, इस प्रकार का ये ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट रहने वाला है। और इसके अंदर देखिए साथ ही मरु सर्किट में आ गया ना कि जोधपुर है, जैसलमेर है, बीकानेर है, बाड़मेर वाला ये क्षेत्र ही इसके अंदर आता है। मैंने आपको वो ऑप्शन बता दिया, वो आप मैच कर लेना। राजस्थान की प्राचीन रियासत के संदर्भ में कांसा परोसा क्या था साथियों? कांसा परोसा हमको यहाँ पर बताना है, कांसा परोसा क्या था। कांसा परोसा क्या था कि एक प्रकार का कर हुआ करता था, एक प्रकार का कर बोल दो, लाग बाग बोल दो, एक प्रकार की लाग थी या कर था, ऐसा हम कह सकते हैं। कांसा परोसा, तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट है साथियों, संत पीपा की गुफा कहां पर है? ये वाला क्वेश्चन है ना, आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है तो बिल्कुल हमको ध्यान रखने हैं। और RSSMB ने इसका आंसर क्या माना है, RSSM RSMSSB ने इसका आंसर क्या माना है, क्या आंसर माना है, वो बातें इंपॉर्टेंट रह जाती है। संत पीपा की गुफा कहाँ पर है ये हमको बताना है। पीपा की, संत पीपा की गुफा है ना साथियों, वो गागरोन माना है। इसका आंसर क्या माना है? गागरोन माना है। अगर ये है कि अब बोर्ड ने ये मान लिया है, बोर्ड ने ये आंसर माना है फाइनल आंसर की के अंदर, फाइनल आंसर की के अंदर माना है, क्योंकि अगर वैसे क्वेश्चन डिलीट होना होता तो ये क्वेश्चन डिलीट हो जाता। अब बोर्ड ने ये मान लिया है कि संत पीपा की गुफा गागरोन है, तो हमें भी गागरोन मानना है, क्योंकि एग्जाम में ऐसा पूछा जा सकता है। लेकिन वैसे अगर हम ये मैंने आपको फाइनल आंसर की के आधार पर बता दिया, वैसे इसके बारे में हम थोड़ा सा और डिस्कशन कर लेते हैं। संत पीपा की गुफा हम वैसे पढ़ते हैं कि टोडा में है, कहाँ पर है? टोडा टोंक के अंदर संत पीपा की गुफा है, ये बातें पढ़ते हैं। और गागरोन के अंदर हम पढ़ते हैं कि गागरोन के अंदर छतरी बनी हुई है, गागरोन के अंदर छतरी बनी हुई है। तो अब ध्यान रखना है कि छतरी गागरोन में है और बोर्ड ये मानता है कि गुफा भी गागरोन के अंदर है। तो अगर कहीं समय आगे कोई आपके एग्जाम में ये प्रश्न देखने को मिले, गागरोन ऑप्शन हो तो आप ये ठोक देना, गागरोन कर देना। हाँ, हो सके कि गागरोन ऑप्शन में ही ना आए तो ये आपको ऑप्शन में मिलेगा टोडा, तो आपको ये करना है। ये अब बात ऑप्शन पे डिपेंड करेगी, वो आपको उस समय देखना पड़ेगा। साथियों वैसे संत पीपा की गुफा है तो संत पीपा जी के बारे में कुछ जान लेते हैं। संत पीपा जी का वास्तविक नाम आप सभी को पता होना चाहिए। वास्तविक नाम हम जानते हैं, वास्तविक नाम इनको क्या जानते थे? प्रताप सिंह खिंची। प्रताप सिंह खिंची के नाम से इनका जो वास्तविक नाम रहा है, फिर ये संत पीपा के नाम से जाने जाने लगे। और ये क्या थे कि गागरोन क्षेत्र के राजा थे साथियों। गागरोन क्षेत्र जो रहा है उसके राजा थे, वहां उस क्षेत्र के राजा थे। दर्जी समाज के हम बोल सकते हैं इनको, दर्जी समाज के प्रमुख देवता हैं। दर्जी समाज जो होता है उसके प्रमुख देवता साथियों है ये। ये वाला पॉइंट आपको ध्यान रखना है, प्रमुख देवता है, दर-, दर्जी समाज के प्रमुख देवता हैं। ये वाले कुछ फैक्ट मैंने आपको यहाँ पर बताए हैं। ये वाला पॉइंट साथियों आप जरूर ध्यान रखना। वैसे हम पढ़ते हैं कि टोडा टोंक के अंदर संत पीपा की गुफा है, लेकिन बोर्ड ने ये माना है, RSSMB ने ये माना है कि गागरोन के अंदर है। अगर भविष्य में क्वेश्चन सेम आए, गागरोन ऑप्शन हो तो गागरोन टिक ही करना है, ऑप्शन में गागरोन नहीं हो तो हम टोडा कर सकते हैं। और गागरोन के अंदर छतरी भी बनी हुई है साथियों। अगर मैं पूछूं आपसे मुख्य मंदिर कहाँ पे है, मुख्य मंदिर वाला भी पूछा जा सकता है कि मुख्य मंदिर कहाँ पर है। मुख्य मंदिर पूछा जा सकता है, एग्जाम में पूछा भी जाता है। मुख्य मंदिर के लिए हम समदड़ी बाड़मेर को टिक करेंगे।
ये समदड़ी स्थान पड़ता है साथियों, और ये समदड़ी स्थान आता है बाड़मेर डिस्ट्रिक्ट के। बाड़मेर के अंदर समदड़ी स्थान है जहां पर मुख्य मंदिर है संत पीपा जी का। ये वाला पॉइंट आपको ध्यान रखना था, जो एक्स्ट्रा फैक्ट हो सकते थे वो मैंने आपको यहाँ पर बता दिए हैं साथियों। नेक्स्ट पे चलते हैं। शेखावटी किसान आंदोलन सन उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर किसके प्रयासों से समाप्त हुआ था? शेखावटी किसान आंदोलन सन उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर समाप्त होता है हीरालाल शास्त्री के प्रयासों से। हीरालाल शास्त्री के प्रयासों से ये समाप्त होता है शेखावटी किसान आंदोलन। ये वाला पॉइंट भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट पे चलते हैं। सवाई राम सिंह द्वारा किस वर्ष राजस्थान कला विद्यालय की स्थापना की गई थी? राम सिंह सेकंड, ये वाला ध्यान रखना है। एग्जाम में क्वेश्चन किस प्रकार पूछ लेगा आपसे कि राजस्थान कला विद्यालय की स्थापना किसने की थी, तो हम क्या टिक करेंगे, सवाई राम सिंह सेकंड ने की थी साथियों। और अठारह सौ सत्तावन के अंदर, अठारह सौ सत्तावन के अंदर राजस्थान कला विश्वविद्यालय की स्थापना अठारह सौ सत्तावन के अंदर राम सिंह सेकंड करता है साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। सूची हमको गजनेर महल, किराड़ू मंदिर, जग मंदिर दे रखे हैं, ये इनको मैच करना है। जैसे ही अगर बात आए कि गजनेर महल, गजनेर महल साथियों हम क्या करेंगे, बीकानेर के अंदर है। किराड़ू मंदिर आप सभी को पता है बाड़मेर क्षेत्र के अंदर आता है किराड़ू का मंदिर, और जग मंदिर जो हमारा उदयपुर के अंदर आता है। जग मंदिर हमारा कहाँ पर आता है, उदयपुर के अंदर आता है। ये वाला मैच हो जाएगा, यानी इसमें आ जाएगा तीन नंबर, इसमें एक नंबर और इसके अंदर हो जाएगा दो नंबर। ये वाला मैच करना है। गजनेर महल बीकानेर के अंदर है, किराड़ू मंदिर बाड़मेर में है और जग मंदिर हमारा उदयपुर के अंदर है। तीन एक दो वाला ऑप्शन जो भी रहे आप मैच कर लेना साथियों, ये बिल्कुल इसके लिए राइट आंसर यहाँ पर रहने वाला है। नेक्स्ट है, अलखिया संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? अलखिया संप्रदाय की स्थापना कौन करता है? स्वामी लालगिरी जी। स्वामी लालगिरी जी ने, स्वामी लालगिरी जी ने अलखिया संप्रदाय की स्थापना की थी साथियों। अलखिया संप्रदाय स्वामी लालगिरी जी ने उसकी स्थापना की थी। अलवर जिले के, अलवर जिले के जोगी जो हैं, जोगी जाति के लोग निम्न में से किस वाद्य यंत्र को बजाते हैं साथियों? किस वाद्य यंत्र को ये बजाते हैं? नागौर का बू गांव किस कलात्मक कार्य के लिए प्रसिद्ध है? आप सभी को यहां पर बताना है। नागौर का बू गांव जो है, नागौर का बू गांव है वो किस कलात्मक कार्य के लिए जाना जाता है, किसके लिए प्रसिद्ध है? बू गांव की बात यहाँ पर नागौर क्षेत्र के अंदर आता है, जो कि कच्ची मिट्टी के खिलौनों के लिए जाना जाता है। कच्ची मिट्टी के खिलौनों के लिए जाना जाता है नागौर का बू गांव साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं।
कौन सा युग्म यहाँ पर सही है साथियों? वैसे अगर आपने हमारे करंट अफेयर वाला वीडियो देखना शुरू किया है तो उसके अंदर मैंने आपको ये संस्थान करवाए हैं साथियों। उसके अंदर मैंने आपको ये संस्थान करवा रखे हैं कि कौन से संस्थान कहाँ पर है, कब उसकी स्थापना होती है, ये वाली चीजें मैंने आपको बता रखी है। करंट अफेयर के वीडियो के अंदर हम डेली बेसिस पे एक डोज करते हैं, डेली उस पर एक डोज करते हैं जिसमें हम ये क्वेश्चन कवर करते हैं साथियों। डेली डोज उसके बाद एक छोटा सा होता है अंत में, तो वो हम उसके अंदर कवर करते हैं। तो करंट अफेयर वाला वीडियो अभी तक नहीं देखे तो वो आप जाकर देख सकते हो, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसके लिए क्या टिक कर दोगे कि राजस्थान संगीत नाटक अकादमी की स्थापना होती है अठा उन्नीस सौ सत्तावन के अंदर। राजस्थान संगीत नाटक अकादमी उन्नीस सौ सत्तावन, ये वाला ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पर मैच कर रहा है। बाकी जो मैंने आपको बता रखे हैं साथियों, आप वो वहां पर जाकर देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अशोका अष्टमी मनाई जाती है। अशोका अष्टमी कब मनाई जाती है साथियों? अशोका अष्टमी मनाई जाती है श्रावण नहीं साथियों, सॉरी, चैत्र शुक्ल अष्टमी को। चैत्र शुक्ल अष्टमी को, चैत्र शुक्ल अष्टमी को हम बनाते हैं, चैत्र शुक्ल अष्टमी को हम बनाते हैं साथियों अशोका अष्टमी, चैत्र शुक्ल अष्टमी को बनाते हैं। ये वाला पॉइंट ध्यान रखेंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं साथियों। राजस्थान राज्य के प्रथम सूचना आयुक्त कौन थे? राजस्थान राज्य के प्रथम सूचना आयुक्त कौन थे? N K Jain. N K Jain जो है, एन के जैन जो है राजस्थान के प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त थे साथियों। राजस्थान के प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त कौन थे? एन के जैन। इसके लिए बिल्कुल राइट हो जाएगा। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट कर कर बताएं, सभी साथियों के साथ शेयर करें, लाइक करें। जो साथी चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस करें ताकि उनको लेटेस्ट नोटिफिकेशन जो भी रहे मिल सके साथियों। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद साथियों।